Welcome students, आज हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2013 में मार्कशीट कैलकुलेट करना सीखेंगे। सबसे पहले आप यहाँ से एक ब्लैंक वर्कबुक सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम स्कूल नेम टाइप करेंगे, फिर हम स्टूडेंट्स के नेम टाइप करेंगे, उनके रोल नंबर, सब्जेक्ट्स, यहाँ हम स्टूडेंट्स के नेम लिखते हैं, हम यहाँ स्टूडेंट्स के रोल नंबर लिखते हैं। आप सबसे पहले स्टूडेंट के लिए यहाँ पे रोल नंबर लिख दीजिए वन, और अगर आप इसको सीरीज़ में करना चाहते हैं तो आप अपना कर्सर इसके पॉइंट पे लाएंगे। जब आपका कर्सर ऐसे चेंज हो जाएगा तो आप इसको कंट्रोल के साथ नीचे ड्रैग कर लेंगे, तो आपकी सीरीज़ पूरी फिल हो जाएगी। इसी तरह से हम यहाँ पे स्टूडेंट के मार्क्स एंटर करेंगे। यहाँ पे भी हम स्टूडेंट्स के मार्क्स एंटर करते हैं। यहाँ पे हम सब्जेक्ट टोटल की हेडिंग लिखेंगे और साथ ही में एवरेज। अब हम इसकी थोड़ी सी फॉर्मेटिंग करेंगे। आप यहाँ की रेंज तक अपना सेल सेलेक्ट करेंगे। आप आएंगे मर्ज एंड सेंटर पे, यहाँ से आप मर्ज एंड सेंटर सेलेक्ट करेंगे। आप इसका फॉन्ट साइज इंक्रीज करेंगे। आप हेडिंग का भी फॉन्ट साइज इंक्रीज करके इसको बोल्ड कर सकते हैं। आप सेल्स को, इनके बॉक्स को साइज के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। आपका जितना टेक्स्ट है आप उस अकॉर्डिंग इसको सेट करें।
अगर आप चाहते हैं इसको कलर फिल करना तो आप कलर भी फिल कर सकते हैं। हम टेक्स्ट को सेंटर में लाना चाहते हैं तो आप यहाँ से अलाइनमेंट में सेंटर में जाएंगे तो इस तरह से आपका टेक्स्ट सेंटर में आ जाएगा। आप अगर इसके, इसको आउटसाइड बॉर्डर देना चाहते हैं हेडिंग को तो आप आउटसाइड बॉर्डर यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए, तो इस तरह से आउटसाइड बॉर्डर आ जाएगा। अब हम चाहते हैं कि हम इन सब्जेक्ट्स का टोटल यहाँ पे कैलकुलेट करें, तो आप सबसे पहले इनको सिलेक्ट करेंगे सब्जेक्ट्स को। यहाँ पे आप ऑटो सम ऑप्शन देख सकते हैं एडिटिंग में, ये आप सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट टोटल अपने आप आ चुका है। अब आप इसको सिलेक्ट करेंगे, अपना कर्सर यहाँ पे पॉइंट रखेंगे, इसको आप नीचे ड्रैग करेंगे तो आप देख सकते हैं सब सब्जेक्ट्स का, हर एक स्टूडेंट का टोटल यहाँ पे आ चुका है। हमें बार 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 उसको कैलकुलेट नहीं करना पड़ा है। हमने एक बार उसको कैलकुलेट किया और हमने उसको सीरीज़ में कन्वर्ट कर दिया। एक तरीका और है कि हम इसका टोटल कैलकुलेट कर सकते हैं, बट ये आप देख सकते हैं सबसे इजी मेथड आपके सामने है। आपको डायरेक्टली यहाँ जाके ऑटो सम पे क्लिक करना है। इसी तरह से हम अगर एवरेज निकालना चाहते हैं सब्जेक्ट्स का एवरेज हम चाहते हैं, तो हमें कुछ नहीं करना है। हमें सबसे पहले अपना कर्सर आप यहाँ रखेंगे, आपको यहाँ पे एफ फोर सेल लिखना है, डिवाइडेड बाय थ्री आप यहाँ पे करेंगे, डिवीजन का साइन देंगे आप और एंटर प्रेस कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फॉर्मूला क्यों अप्लाई नहीं हो पाया, क्योंकि हमने यहाँ पे जो मेन साइन है इज इक्वल्स टू के बिना हम कोई भी फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब आप एंटर प्रेस करिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे एवरेज आ चुका है। अगर आप चाहते हैं कि आप डायरेक्ट और भी स्टूडेंट्स का एवरेज निकाल लें तो आप इसी तरह से अपना कर्सर यहाँ पे पॉइंट करेंगे, उसको नीचे ड्रैग करेंगे तो आपका सब स्टूडेंट्स का एवरेज यहाँ पे निकल चुका है। एवरेज निकालने का हम एक तरीका और सीख सकते हैं। सबसे पहले आप इस एवरेज को डिलीट कर देंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं फॉर्मूला बार, इस पर आप आएंगे, यहाँ से आप जाएंगे इंसर्ट फंक्शन पे। इंसर्ट फंक्शन का डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुल चुका है। यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे एवरेज, ओके करेंगे। यहाँ आपको वो रेंज देनी पड़ेगी जहाँ जो आपको एवरेज निकालने के लिए चाहिए।
आप यहाँ से ये सेलेक्ट करके अपना इसको बैक स्पेस देंगे आप और जो आपको रेंज चाहिए आप वो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। हमें रेंज चाहिए महेश की और हम इसका एवरेज निकालना चाहते हैं। तो आप यहाँ से तीनों सब्जेक्ट्स सेलेक्ट कर लेंगे, फिर आप यहाँ से इसको ओके कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ आपका एवरेज आ चुका है। सबसे आप देख सकते हैं कि सबसे ईजीएस्ट वे अगर हम डिस्कस करते हैं एवरेज निकालने का, तो आप इंसर्ट फंक्शन में डायरेक्ट जाके और एवरेज आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। आपको जिस भी स्टूडेंट का एवरेज कैलकुलेट करना है आप उसके सामने अपना कर्सर रखिएगा, आप उस सेल पे अपना कर्सर रखिएगा, उस सेल को आप सेलेक्ट करिएगा। अभी हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, आप यहाँ से इक्वल्स टू साइन लगाइए, रेंज सेलेक्ट कीजिए, डिवाइड का साइन देते हुए थ्री सब्जेक्ट्स हैं तो आप थ्री से डिवाइड करके एंटर प्रेस करें। इसको सेलेक्ट करके अपना कर्सर यहाँ रख के इसको नीचे ड्रैग करेंगे, सब सब्जेक्ट्स का एवरेज आपके पास आ चुका है। तो इस तरह से हम किसी भी मार्कशीट को प्रिपेयर कर सकते हैं, किसी भी मार्कशीट को हम यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं, मार्क्स मार्क्स मार्कशीट में हम एंटर कर सकते हैं। किसी भी तरह का आप कैलकुलेशन फार्मूला बार यूज़ करके यहाँ पे कर सकते हैं। इस तरह से हम किसी भी स्कूल की मार्कशीट, कुछ भी डेटा, कुछ भी कैलकुलेशन पार्ट हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2013 के थ्रू हम इजीली इसको कंप्लीट कर सकते हैं। Thank you.